दोस्तों दूद वैसे ही हमारे शरीर के लिए बहुत ही फाइदे मन्द आहार है दूद के बारे में कहा जाता है कि ये संपून आहार है यानि कि कोई भी व्यक्ति बिना कोई भोजन किये यदि दूद पर नरवर रहना चाता है तो वह अपनी पूरी जिन्दगी दूद के सेवन से जी सकता है दूद बच्पन से ही चाहे वो जानवर हो चाहे वो मनुश्य हो प्रतेक व्यक्ति के लिए प्रतम आहार के रूप में होता है इसलिए आईरवेद में से ओक साथ में बोला गया है यानि के ये शरीर के लिए सबसे ज़्यादा पोशक आहार है आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि ठंडे दूद से क्या-क्या वेनिफिट्स होते हैं और किन-किन डिसीजों को ये ट्रीट करता है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों जिन व्यक्तियों को एसिडिटी की समझ्या होती है ये जिन व्यक्तियों के पैप्टिक अलसर्स होते हैं वो यदि ठंडे दूद को घूट घूट करके पीते हैं तो उनके पैप्टिक अलसर्स में काफी राहप मिलती है ऐसिडिटी कई ऐलोपेटिक मेडिशन से जतनी जल्दी ठीक होती है उस से ज़्यादा जल्दी इस ठंडे दूद को घूट घूट करके पीने से ठीक होती है नमबर दो इसकिन के लिए ये ठंडा दूद बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द है इस ठंडे दूद को यदि आप घूट घूट करके पीते हैं तो आपकी इसकिन को ये हाइडरेट करता है और साथ में वहाँ पर पित दोश को शांत करके इसकिन की लाइटनिंग को बढ़ाता है थंडे दूद को यदि आप फेस मास्क के रूप में आप यूज करते हैं तो इसकिन को गलोइंग करता है जो व्यक्ति ठंडे दूद को मिस्टरी मिलाकर और बादा मिलाकर पीते हैं उनकी सेक्शल प्रॉलम समाप्त हो जाती है यानि के इनको नाइट फॉल की प्रॉलम है या उनको प्री मेच्वर इजैकुलेशन की प्रॉलम है या एरेक्टाल डिस्फंक्शन है इन सारी समश्चाओं में दूद बहुत ही फाइदेमन सिद्ध होता है नेक्स्ट इसका वेनिफिट है या थंडे दूद को पीते हैं तो आपके पाचंत अंत्र को भी ये सुबरवस्थित करता है साथ मैं डाइरिय और डिसेंट्री या सी डिसीजन को ठीक करता है ठंडा दूद ठंडा होने की वज़े से जह हम इसे पीते हैं तो यह हमारे शरीर में जाता है और हमारे शरीर के तापमान के बराबर इसका टेंपरिचर जब तक नहीं हो जाता तब तक ये पच्चता नहीं है यानि के इसको पचाने में कैलरी की मात्रा ज़्यादा खर्च होती है जो की मौटा पे को दूर करने का सबसे अच्छा ट्रीट्मेंट है ये बज़न को घटाने में भी बहुत ज़्यादा फाइदे मन है ठंडे दूद को यदि सुभे केले के साथ सेख बना कर पीते हैं तो यह बज़न बढ़ाने में भी कारगर है साथ में यदि रात में इसी दूद में आप दो चम्मश शहद को डालें और इसे पी हैं तो काफी बेनिफिट्स होते हैं बज़न बढ़ाने में इस दूद के दोस्तों ठंडा दूद हमारे ब्रेन की कैपसिटी को भी बढ़ाता है ये हमारे ब्रेन की वर्किंग कंडिशन्स को भी इंप्रूब करता है साथ में इसमें कई पोशक्त्त होने की बएस से यह कैलसियम की कमी को दूर करता है और अन शरीर की कमी को दूर करता है तो दोस्तों, आप ठंडे दूद का शेयर बन जरूर करें और यदि हमारा वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में लिखें साथ में इस वीडियो को अने लोगों को शेयर करें तब तक के लिए स्टे हल्दी, स्टे मोटिवेट